तो Bank Nifty Scalper के एक और वीडियो में आपका स्वागत करते हैं। आज हम levels की चर्चा करेंगे और पिछले जो ये मार्केट पूरा बॉटम से ये ऊपर गया है, ये किस प्राइस एक्शन पे गया और कैसे हम निकाल सकते हैं, इसके लिए भी थोड़ा सी चर्चा करेंगे, क्योंकि levels पे दो वीडियो में बना चुका हूँ तो थोड़ा सा और चर्चा करेंगे डीप में जाने के लिए। ठीक है, तो आ, ये वाला पॉइंट था जिस पॉइंट से मार्केट ऊपर गया, जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले देखो, एक जब मार्केट ने एक बहुत ही पोज के बाद एक बढ़िया ट्रेप किया और तुरंत ही रिवर्सल दिया, तो ये जो फ्री कैंडल्स होती हैं, पूरा पूरा स्ट्रेंथ कैंडल होती है जो ऊपर की साइड रिजेक्टेड करती हैं, ये मार्केट के ऊपर के एसएल्स को और ज़्यादा स्ट्रोंग कर देती हैं। जिन लोगों ने सेलिंग में फंसे हुए लोग वो ट्रेप हो चुके हैं, अब हमें ट्रेप चाहिए। ऐसे में हम डे इंश्योरेंस का बड़ा यूज लेते हैं। आप यहाँ देखोगे एक बढ़िया बैरियर मिलने के बाद ये लेवल एक बैरियर है क्योंकि पीओसी लाइन है, अपना डे इंश्योरेंस आता है इस लेवल पे, और यहीं से आप देखो बहुत जबरदस्त। अब इसी में अगर हम ये निफ्टी का भी एक दिन का चार्ट देखें, निफ्टी का एक दिन का चार्ट देखें तो सेम यहाँ पे आपका इंश्योरेंस बना और मार्केट ऊपर की साइड। ठीक है, मार्केट में हम इंश्योरेंस के लिए तीन दिन लगातार देखते हैं, एक दो तीन। बट अगर कोई इंपॉर्टेंट बैरियर पॉइंट आ रहा हो जो कि डे के चार्ट पे भूमिका निभा रहा है, तो ऐसे में उसके बैरियर के रिएक्शन में आने वाला इंश्योरेंस बहुत ही जबरदस्त होता है। वो दो दिन के ऊपर भी बनता है तो हम उस इंश्योरेंस को लेते हैं और बहुत ही बढ़िया पैसा देता है, जैसा कि ये वाला इंश्योरेंस आप देख रहे हो। ऐसे ही यहाँ पे एक मजबूत ट्रेप करने के बाद, जैसे यहाँ पे ट्रेप था ऐसा, ठीक है, यहाँ पे ये वाला ट्रेप और इधर के पूरे के पूरे लेवल और ये सपोर्ट सिस्टम, तो यहाँ से मार्क, और मैंने ये लाइन भी आपको लाइव में बना के भेजी थी 438, ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ से। और आपको अगर ध्यान हो तो यहाँ की टर्निंग के लिए भी मैंने आपको बोला था, मैं आपको एक पिछली बार का जो अपना वीडियो रहा था उसी में मैंने बोला था, आप जाके देख सकते हो। अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हो तो चैनल में मैं वो वीडियो भी शेयर किया था और वीडियो के साथ वो छोटी सी क्लिप, अब जैसे यहाँ जाओगे नहीं पिछला वीडियो, इस वीडियो की एक क्लिप शेयर कर रखी है, यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो जैसे यहाँ क्लिक करोगे तो आपका वो चीज़ आ जाएगी कि ये वीडियो में बताया गया है कि यहाँ से मार्केट अपना पूरा का पूरा ऊपर जाने के लिए पिछले वीडियो में बताया गया था, तो वहां से भी आपको हेल्प मिल जाती है। ठीक है, अब फैक्टर्स के ऊपर हम चर्चा कर रहे हैं, क्या क्या फैक्टर रहे।
तो ये वाले परफेक्ट इस प्लेसेस पे मैंने कहा था कि ये वीक एंड हुआ था, मैं अगले वीक में मार्केट खुलेगा, जस्ट इस लेवल को अचीव करते ही अपने को ऊपर की साइड खेलना स्टार्ट करना। अब उसके बाद में ये जो पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर रहा, वो स्ट्रक्चर एक एज ए बैरियर काम करता, एज ए बैरियर ऊपर जाएगा तो जैसे मान लो कि ये लेवल भी एज ए बैरियर काम करता, ये लेवल तो एक बैरियर, इंपॉर्टेंट बैरियर पे पूछा और इंपॉर्टेंट ट्रिप के बाद पूछा और ऊपर के लेवल क्रॉस करने हैं, तो सबसे बेहतर चीज होती है इंश्योरेंस। ऐसी स्थिति में अगर बैरियर पहले आ गया तो इंश्योरेंस दो दिन के अंदर ही बन जाता है, तो उस इंश्योरेंस की हम इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा देते हैं। तो ऐसे में यहाँ जो इंश्योरेंस बना, आप यहाँ देखो, यहाँ के बाद में मार्केट ने बहुत जबरदस्त रैली दी है, काफी इंपॉर्टेंट जबरदस्त रैली दी है। तो ये पॉइंट बहुत ही अपना मतलब इंपॉर्टेंट रहता है डे इंश्योरेंस के अंदर, जो लोग जानते हैं ये वाला पॉइंट भी ऐड कर सकते हैं। ऐसे प्लेसेस बहुत कीमती होते हैं। और ये ये जो होते हैं ना, जैसे मान लो अभी मैं आपको और भी एग्जांपल दूं, बैरियर आता है ना, कोई इंपॉर्टेंट बैरियर बना लेता है, जब ये हाई टूटा, हाई का पोज के बाद में ये डे इंश्योरेंस देखो कितना जबरदस्त देख के गया। और ये देखो ये पिछला वाला लेवल एक बैरियर की तरह काम कर रहा था, मार्केट ऊपर आया, ये वाले बैरियर पे इंश्योरेंस मिला, यहाँ पे इंश्योरेंस मिला, देखो कितना जबरदस्त मार्केट ने दिया। अब ये जो इंश्योरेंस मिला ये ठीक है, लेकिन ये इंश्योरेंस आपका जल्दी मिल गया। वैसे इसमें तीन दिन हो रहे हैं, दो दिन में भी अगर ऐसी जगह पे इंश्योरेंस बनता है तो वो जबरदस्त काम कर जाता है, ठीक है। तो ये एक फैक्टर होता है। बाकी मैंने इंश्योरेंस के काफी वीडियो बना रखे हैं, जो लोग नए जुड़े हैं वो देख सकते हैं, ठीक है। अब इस जो मोमेंटम की और levels की बात हम कर लेते हैं, जो ये लास्ट मोमेंटम डे है ये इंपॉर्टेंट है। levels पे मैंने आपको इंपॉर्टेंट चीज बताई थी कि अगर ब्रेकआउट स्ट्रोंग आता है तो मार्केट रिवर्स कर जाएगा, लेकिन कुछ जगह पे ऐसा होता है कि ब्रेकआउट स्ट्रोंग नहीं आता है, क्लोजिंग उस जगह आ जाती है। देखो चेजिंग होता है, हम मार्केट की चेजिंग आउट ऑफ बॉर्डर देखते हैं, यानी कि ये इनके बाहर मार्केट की ट्रेवल एक चेजिंग के जरिए संभव हो पाती है। चेजिंग एक बहुत ही मतलब आसान स्टेप है जिसमें मार्केट ऊपर जा सके बिना चेजिंग। देखो चेजिंग क्या होता है, छोटी छोटी कैंडल्स में मार्केट का बाहर जाना, यानी कि धीमी चाल से मार्केट का चलना, और चेजिंग नहीं। और क्लाइमेक्स मोमेंटम आता है, यानी कि बड़ी कैंडल, जो मैंने पिछले दो वीडियो में आपको बताया, क्लाइमेक्स ब्रेकआउट मार्केट को सस्टेन नहीं करेंगे, मार्केट वहां से फेक ब्रेकआउट करके अंदर की साइड के ट्रेवल को इजी महसूस करेगा, क्योंकि ये एक जर्नी है और ये एक प्लेटफॉर्म है। मार्केट अगर यहाँ से यहाँ आ रहा है तो मार्केट की एक जर्नी की थकावट होती है। अगर वो स्पीड में आ रहा है तो वो नहीं जा पाएगा, अगर वो स्लो आ रहा है तो इसका मतलब वो यहाँ पे थकेगा नहीं, क्योंकि वो ऑलरेडी रिलैक्स में आ रहा है और आगे की जर्नी की कैपेसिटी ले आता है। तो ऐसे में जब भी आप जहां भी देखोगे जैसे यहाँ का ब्रेक ब्रेकआउट ये आया स्ट्रोंग है, इसको हिम्मत चाहिए, बट ये ऑन द मतलब पॉइंट क्लोज है, मतलब ये एक डिटो पॉइंट पे क्लोज है, ये ब्रेकआउट नहीं है। एक ब्रेकआउट होता है ना जो स्ट्रोंग आता है, उसकी बात हम कर रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें मार्केट ने, हमने यहाँ देखा था तो ये एक स्ट्रोंग ब्रेकआउट बाहर की साइड दिया, ऑन द यहाँ पे नहीं दिया, ऑन द स्पॉट, तो यहाँ से यहाँ पे नहीं दिया, बाहर दिया, यहाँ ऑन द बोर्ड दिया, तो तुरंत मार्केट यहाँ से। अब ये चीज देखो, यहाँ के बाद में भी बाहर जाना है तो चेजिंग ही अलाउ चाहिए, चेजिंग के बिना बाहर नहीं जा सकता है। तो ये चीजें अब यहाँ पे मार्केट जब पहुंचा, अब दो बैरियर हैं, अभी देखो पूरा आउट बॉर्डर नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है तो मैंने मार्क किया। इसके बाद में अगला लेवल नियर बाई है जिसका कनेक्शन मैग्नेटिक प्रेशर की तरह होता है, यानी कि ये खींचता है, ये रोकता है, ये इसको रोकेगा, ये होगा ब्रेकआउट, ठीक है, ये हो जाएगा आपका प्रोटेक्शन, मतलब ये रोकने की कोशिश करेगा। तो ब्रेकआउट के बाद में मार्केट को अगर मैग्नेटिक ये लेवल क्रॉस करना है तो यहाँ से स्ट्रॉन्ग क्लाइमेक्स कैंडल की आई हुई थकावट को एक तो क्लोजिंग ऑन टॉप यहाँ दे देता है। तो लोग ये वेट करते हैं कि नहीं ऊपर क्लोजिंग नहीं आई है, तो वो वेट करते हैं ऊपर की क्लोजिंग का। जैसे ही ऊपर की क्लोजिंग आती है या तो मार्केट का टर्न बदल जाए बदल जाएगा, लेकिन अगर मार्केट के पास नियर बाई एक लेवल और है मैग्नेटिक प्रेशर, तो ऐसे में उसका खिंचाव होने की वजह से अब आपको उसमें उसका डाइजेशन दूर देखो, ये जो किनारे होते हैं ये स्ट्रेच होता है, खिंचाव, मैक्सिमम खिंचाव। ये आप ब्रेकआउट सक्सेस मत देखो, ये आप मैक्सिमम पोटेंशियल देखो कि यहाँ पूछा है मैक्सिमम पोटेंशियल। अगर मैं इसको स्ट्रेच पॉइंट बोलूं तो ये खिंचाव में आया है, तो इसको रिलीज होने दो। तो रिलीज होने के लिए थोड़ा सा पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा लेगा, तो वो आए हुए स्ट्रेच को रिलीज कर देगा, उसके बाद जाएगा तो ज्यादा बेटर। मतलब आप ब्रेकआउट को प्ले नहीं करके उसका टाइम वाइज रिट्रेसमेंट और अगेन अपर साइड के जाने के मोमेंटम को प्ले करोगे तो ज्यादा बेटर है, और वो स्लो होना चाहिए। तो जैसा अब मैं ये सारा मोमेंटम, जैसे इसका ब्रेकआउट के बाद यहाँ से ऊपर जाने के मोमेंटम को हम एक मिनट में देखें। एक तो मार्केट की चाल यहाँ धीमी रही थी, एक कैंडल की स्पीड आई थी, एक कैंडल की स्पीड में आए हुए बायर के बाद में यहाँ पे पोज मोड आया, उस पोज मोड में यहाँ रिलीज करने के बाद अगर ये इस लेवल को तोड़ता है तो मैग्नेटिक प्रेशर मानते हुए आप यहाँ का कर सकते हो। और जैसे ही इसका ब्रेकआउट आया, आप ये देखो, ये कैंडल ये कैंडल कितने बजे की है? ये कैंडल है तीन बजे की कैंडल। तीन बजे की कैंडल के बाद में जस्ट इसकी क्लोजिंग, जस्ट टाइम स्विच, यानी कि जो मेन मैग्नेटिक प्रेशर इसके ऊपर लेवल नहीं है, इसके ऊपर लेवल नियर बाई नहीं है, बहुत दूर है, ठीक है। ऐसे देखोगे तो ये लास्ट लेवल था, यहाँ तक तो हम कह सकते थे कि सारे ब्रेकआउट नहीं हुए, इनसाइड का ही ट्रेवल चल रहा है, ये लास्ट ब्रेकआउट है। तो यहाँ के ब्रेकआउट पे तो हमने स्ट्रेच को एनालाइज किया कि स्ट्रेच अभी खिंचाव इधर का मैग्नेटिक आ रहा है। अब इस लेवल पे जैसे ही स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग आई, मार्केट ने तुरंत उसी टाइम जैसे ही कैंडल चेंज हुई, चेंज हो गई, यहाँ पे मार्केट एंड हुआ है। ये डे की लास्ट कैंडल है, तीन बज के पंद्रह मिनट। अगला दिन फिर मार्केट में लोग सोचते हैं कि मार्केट बहुत हैवी बुलिश रहा है, मार्केट अगेन बुलिश आए, और देखना मार्केट दिखाता कैसा है। तो मैंने एक बात कही थी, history never repeat. History repeat करती है, लेकिन करंट की हिस्ट्री नेवर रिपीट। आज ऐसे चेजिंग, कल ऐसे चेजिंग, परसों ऐसा नहीं। आज की चेजिंग कल अच्छी तरह से याद रहती है, इसी वजह से हिस्ट्री उसको रिपीट नहीं कर पाती। जो आप जो पीछे हो गया उसके बीच में दस दिन निकल गए तो वो दोबारा रिपीट हो सकता है। तो ये चीज विशेष देखो, trading में आपको ये सिखाएंगे कि हिस्ट्री रिपीट करती है, बट आप ये ध्यान रखो, रिटेलर माइंडसेट अगर नहीं रखना तो history never repeat current. Current की जो हिस्ट्री है, जो आज आपको दिखा, आप करंट को ये मान के चलो आज या कल से, तो वो रिपीट नहीं करता। तो आ, यहाँ पे जिन लोगों ने नुकसान खाया वो खाया है तो बाइंग में तो नहीं खाया, वो खाया सेलिंग में। नेक्स्ट डे पे वो ये गलती नहीं करना चाहेंगे। मार्केट ने स्ट्रोंग अप ओपनिंग दिखाई, और ये भी मान के चलो जो लोग यहाँ पे बीटीएसटी एंड में बाइंग लेके गए उनको बिल्कुल पैसा नहीं, नहीं दिया। आप ऑप्शन में चार्ट जाके देखना, एक मतलब मार्केट ओपन होने के दस सेकंड के अंदर अंदर सारा प्रॉफिट खा गया और लॉस में ले आया। बाद में लॉस में यहाँ चार तीन चार कैंडल ये ठहरा हुआ ना, इसमें काफी लॉस मार्केट ले आता है। एक सेलर को, बायर को, किसी को पैसा ढंग से नहीं देता। तो यहाँ की जो ओपनिंग है वो इनवाइट करती है रिटेलर को ट्रेपिंग के लिए कि मार्केट करंट में कल का करंट हिस्ट्री बाइंग स्ट्रोंग थी, आज भी मार्केट गैप अप ओपन हो रहा है, मार्केट अप पर जाएगा। तो ऐसे में आपको क्या ध्यान रखना, जो मैंने मार्केट से सीखा है, मार्केट का पांच मिनट आप नोट कर लेना। कौन से पांच मिनट? मार्केट कोई रुख चेंज नहीं कर रहा, मार्केट बाइंग का ओपनिंग के पांच मिनट ज्यादा बड़ा गैप अप है, यानी कि ज्यादा बड़ा गैप अप है, और ओपनिंग के फाइव मिनट के अंदर अगर ऑप्शंस के जो बीटीएसटी का रेट है ना, जो कॉल बाय करके गया, उसको अगर प्रॉफिट मिल रहा है पांच मिनट तक वो सस्टेन कर रहा है, इसका मतलब मार्केट बुलिश है।
अगर वो पाँच मिनट के अंदर उसको मैच कर जाता है, जैसे मान लो ऑप्शन का चार्ट यहाँ कॉल का क्लोज हुआ और ये अच्छा गैप अप हो गया और पाँच मिनट के अंदर वो खाता नहीं है, तो आप ये बुलिश को ये मान सकते हो कि इनको पैसा दिया है। मार्केट में रिटेलर हमेशा लूटते नहीं, उनको पैसा मिलता भी है और वही पैसा आगे उस डायरेक्शन में लूटता है। तो यहाँ पे अगर पैसा मिल गया, नहीं मिला तो ठीक है नीचे के लिए। अगर पाँच मिनट में पैसा उनका मतलब प्रॉफिट में रहा कल का लिया हुआ, तो समझ लो मार्केट उसी डायरेक्शन में उनसे पैसा लेना वाला। यहाँ पे दो तरह के फुटप्रिंट बनते हैं, एक तो बनता है पोज, पूरा डे पोज, एक बनता है पोज टू बुलिश। पोज तो आएगा ही आएगा, पोज टू बुलिश। तो बुलिश का मतलब डाउन का मामला खत्म हो जाएगा जब आपका कॉल के बीटीएसटी वालों को पैसा मिल रहा है विद इन फाइव मिनट। तो गैप अप की थ्योरी में ये चीज, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर कोई नोट कर पाए तो नोट करो, और ये आप पीछे जाके कितनी बार भी टेस्ट कर सकते हो, क्योंकि मार्केट बहुत छोटी छोटी चीजें सिखाता है और बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो ये वाली चीज में मार्केट हिस्ट्री नेवर रिपीट वाला पॉइंट आप विशेष ध्यान रखो कि करंट की हिस्ट्री रिपीट नहीं करेगा तो मार्केट यहाँ से गिरावट को खींच जाएगा। मतलब जिन लोगों पर फिर वहाँ पे मार्केट स्ट्रगल करके करके करके, तो हम उसे पाँच मिनट में C H L R point से देखते हैं। आप ऑप्शन में भी देख सकते हो, सी एच एल आर की थ्योरियां भी दी हुई है, आप उसे जाके देखो। C H L R cover होने के बाद में पोज करके मार्केट बुलिश हो जाए, क्योंकि बुलिश तो है ही मार्केट। अभी देखो बुलिश के रीजंस क्या क्या हैं जो मैं देता हूँ। मेरे पास बीएसपी के चार्ट होते हैं, ये एक बीएसपी का चार्ट है और ये मैं आज नहीं कई महीनों से नहीं सालों से आपको देता हुआ आ रहा हूँ। जब भी बीएसपी के पॉइंट आए स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आता है। ये तो सबसे कम मोमेंटम है बीएसपी पॉइंट आने के बाद में। अगर मैं ये कहूँ, मतलब जिस हिसाब से हम पॉइंट निकालते हैं, यहाँ पे आपको मात्र छह सौ सात सौ पॉइंट मिले हैं, लेकिन अगर आप अगला पॉइंट देखोगे जहाँ बीएसपी से मार्केट ने पंद्रह सौ पॉइंट, हजार पंद्रह सौ पॉइंट हर बार निकल आते हैं, और मार्केट में ये लास्ट बीएसपी अभी जो चल रहा है वो बीएसपी पॉइंट ऑलरेडी वो ग्यारह सौ बारह सौ पॉइंट के ऊपर चल रहा है। और आप पीछे भी देखोगे, देखो कई बार बीएसपी पॉइंट नहीं बन पाते हैं, स्ट्रॉन्ग नहीं। जैसे मैं इस जगह से बीएसपी पॉइंट ढूंढ रहा था, नहीं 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 मिला, नहीं मिला, मार्केट पाँच सौ चार सौ पॉइंट ऊपर गया, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग ऊपर देखो ये भी पॉइंट मिला, आप इसको फेलियर मान लो या सक्सेस, लेकिन 600 पॉइंट गया। मैं इधर भी ढूंढ रहा था क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट प्लेसेस जगह है तो बीएसपी में, लेकिन नहीं, इन सब जगहों पे बीएसपी नहीं मिले। बीएसपी की एक प्लेसेस होती है देखने की, उस प्लेसेस के साथ बीएसपी पॉइंट बहुत जबरदस्त रिटर्न देता है। तो यहाँ प्लेसेस था, नहीं मिला, यहाँ प्लेसेस था, मिला, मिलने के बाद मार्केट ऊपर भी गया पाँच छह सौ पॉइंट, फिर नीचे आ गया। तो हमारा बीएसपी पॉइंट पे भी ट्रिगर होता है ना, वो एक पाँच मिनट की कैंडल होती है, और पाँच मिनट की कैंडल पे 600 पॉइंट मिलने के बाद में, और हम इसे सेलिंग में ज्यादा यूज करेंगे, सेलिंग में यूज करने मतलब यहाँ मैंने सेल कर दिया पांच, आपका वो पाँच मिनट का कैंडल ऊपर के 600 पॉइंट देने के बाद वापस नीचे 600 पॉइंट आता है, चाहे नेक्स्ट डे ही आए। अगर प्राइस एक्शन मान लो कि आपकी रेट है, जैसे ये रेट है पचास हजार दो सौ पे आपको बाइंग मिली पाँच मिनट की कैंडल पे, तो पचास हजार दो सौ में वही पाँच मिनट की कैंडल नीचे एसएल, अगर वो घूम के छह सौ पॉइंट से आएगा तो ये मान के चलो सेलर को ऑप्शन में कोई नुकसान नहीं होना। वहाँ पे जैसे वो वो हम्म, पाँच मिनट की कैंडल काटेगा तो ऑप्शन में सेलर बेनिफिट में रहेगा ही रहेगा, वो अपनी ट्रेड काट ले क्योंकि बीएसपी फेल हो चुका है। बट बीएसपी आपको हमेशा प्रॉफिट देके जाएगा, बाइंग में भी प्रॉफिट देता है बीएसपी, बट बाइंग में कई बार ऐसी जगहों पे लौट के आता है और आपने होल्ड कर रखा है तो आपको नुकसान आएगा। तो आप उसमें बाइंग में अगर खेल रहे हो तो बाइंग में आप वो ऑप्शन की कैंडल, मतलब ऑप्शन बायर की जो पाँच मिनट की कैंडल जिसपे आप बाई कर रहे हो, आपने बाइंग का पॉइंट लिया, एक तो इंस्टेंटली मिलना चाहिए मार्केट में, अगर कोई इंपॉर्टेंट बैरियर आता है तो उस जगह आप पहुँच करके नीचे की साइड ले सकते हो, मतलब उसको मल्टीपल टाइम पे लेना पड़ता है। नहीं तो अगर आपने पूरा लंबा लेके जाना है तो आप पाँच मिनट की उसी कैंडल का ऐसा लगाओ, एसएल को स्वीकार कर लो, चाहे वो इधर ही आ रहा हो और इधर ही वो एसएल काट गया। तो बाइंग के लिए तो देखो थोड़ा सा ये दिक्कत रहेगी, सेलिंग में कोई दिक्कत नहीं है। सेलिंग में हर बीएसपी पॉइंट आपको लाखों की कमाई दे सकता है। अगर यहाँ पे भी हम बीएसपी पॉइंट देखेंगे तो ये, ये देखो, ये बाइंग का बीएसपी पॉइंट मान के चलो, क्योंकि कितना स्ट्रोंग आया, ट्रेप किया ये एरिया और मार्केट ने कितना जबरदस्त बीएसपी पॉइंट दिया। यहाँ पे भी बढ़िया दिया, यहाँ पे भी बढ़िया दिया, यहाँ पे, यहाँ पे देखो थोड़ा कम मिला। अगर हम यहाँ पे भी अगर पॉइंट काउंट करते हैं बीएसपी का तो लगभग आपको पंद्रह सौ कम नहीं, बहुत पॉइंट है, लेकिन ये देखने में हमें कम लग रहा है पंद्रह सौ पॉइंट। यहाँ भी ये इतने ही पॉइंट है, कम पॉइंट नहीं है, तो यहाँ पे कम पॉइंट होंगे। देखो कई बार ऐसा होता है कि मार्केट यहाँ पे, यहाँ पे छह सौ सात सौ पॉइंट ही है। देखो यहाँ से अगर हम प्रॉपरली लेते हैं ग्यारह सौ पॉइंट है, ठीक है, लेकिन ये सबसे कम पॉइंटों वाले हैं, जैसे ये वाला पॉइंट कम है, ये प्लेसेस सही नहीं है जहाँ बनाया गया, छह सौ सात सौ पॉइंट फिर भी है। और यहाँ से अगर आप पॉइंट देखोगे ना बीएसपी के, तो यहाँ पे आप देखो चार पाँच हजार। तो बीएसपी पॉइंट ऐसे हैं, एक घंटे के चार्ट के ऊपर इसको बनाया जाता है। और मेरे लिए एक प्राइस एक्शन में बहुत इंपॉर्टेंस रखने वाली ये चीज है बीएसपी, ठीक है। और इस पे जब भी मोमेंटम आता है, जब भी आ, वो मतलब पहले ही अपना लंबे टाइम के लिए डायरेक्शन क्लियर कर देता है। तो मुझे ये पॉइंट मिला था यहाँ पे, पहले यहाँ मिला था, ये चला छह सौ सात सौ पॉइंट तक ही चला, एक बैरियर को क्लोज किया, फिर नीचे आया, एक पूरा नीचे का रेड डे बनाया, फिर ये अगले दिन फिर मिल गया, और आगे देखो कितना अब ये इस दिन आगे मिला है और अभी तक चल रहा है। तो आप ये मान के चलो, मैं इसे बुलिश ही मान रहा हूँ अभी, ये वाला क्लोज कर गया है, अब यहाँ कोई ये ये पॉइंट क्लोज ना करे नीचे तक, तब तक तो मुझे सेलर, देखो सेलर के लिए क्या होता है, एक या तो सेलिंग का बीएसपी पॉइंट उसका एसएल होता है, या फिर ये पॉइंट अगर क्लोज कर जाए तो एसएल होता है। ये पॉइंट क्लोज कर जाए, और मैं ये कह रहा हूँ कि आपने अगर इस कैंडल पे लिया है पाँच मिनट की किसी कैंडल पे और वो एसएल लगा रहे हो, लौट के अगर बारह सौ पॉइंट पंद्रह सौ पॉइंट जो भी दे रहा है ये, लौट के अगर यहाँ आएगा इंडेक्स में, तो ऑप्शन में ऑलरेडी आप बहुत अच्छे प्रॉफिट में हो। अगर मार्केट मान लो ये यहाँ पे तीन चार दिन हो गए मार्केट को, मार्केट अगर चार पाँच दिन में वहीं भी खड़ा रहे ना, ऊपर ना जाए इसकी तरह, तो भी आपका जीरो हो जाता है प्रीमियम। तो बहुत बेहतरीन रहता है। तो मेरे को क्या है, बाइंग की स्ट्रेंथ कहाँ कहाँ से मिली, और ये वही दिन है जब मैंने आपको बोला था ना, ये बिल्कुल बॉटम से कि आप मंडे के दिन आप बाइंग कर सकते हो। तो मंडे वाली जो एक कैंडल थी ये मेरी बाइंग, इसके बाद में मार्केट ने ये लिया और इस जगह मेरा बीएसपी क्लियर हो गया था। ये बीएसपी क्लियर होते ही मैं इस ट्रेड को होल्ड कर सकता हूँ जो एक सेलिंग की ट्रेड हो तो, या फिर मैं इधर से सेलिंग की ट्रेड बना सकता हूँ। वहाँ से ही मार्केट ऊपर की फ्लो में गया, उसके बाद में जो जो भी डिप मारा मार्केट फिर मतलब घूम के वापस आया ही नहीं, चलता ही रहा। तो हमारे पास यहाँ बीएसपी पॉइंट वाइज भी हमें बाइंग का कंफर्मेशन था। तो ऐसे में हम उन प्राइस एक्शन को भी इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। तो levels पे हमें ये ध्यान रखना होता है, लेवल की कभी भी अगर स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग आती है तो वो मार्केट को रिवर्स करेगी। जैसे इसने ये डे पे मार्केट को रिवर्स किया, अगला दिन फिर स्ट्रॉन्ग खुला, लेकिन अभी देखो ब्रेकआउट देखो, ये ब्रेकआउट आया फिर नीचे, ये ब्रेकआउट आया फिर नीचे, मतलब जा नहीं रहा, जाना है इसको, स्ट्रेच होने की वजह से नहीं जा रहा। एक स्ट्रेच एक खिंचाव होता है, एक जबरदस्त खिंचाव, जाना है बट जा नहीं सकता, जाना है but breakout failure, breakout failure, breakout failure, बार बार। ये गैप अप है, आपकी एंट्री नहीं हो पाएगी इधर, लेकिन इसने इतना कवर कर लिया एरिया। उसके बाद धीरे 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 ऊपर गया, और जैसे ब्रेक का एरिया है फिर नीचे गिर गया, फिर ब्रेक आया और ब्रेक आया नहीं, ब्रेक किया इसने, उसके बाद नीचे फिर ब्रेक। और <clears throat> आप ये देखो ब्रेकआउट के लेवल पे, ये एक ब्रेकआउट का लेवल मान के चलें, इस लेवल पे पाँच पंद्रह मिनट की कैंडल है, एक दो तीन चार, चार कैंडल खड़ा रहा है, यानी कि सिक्सटी मिनट, एक घंटा का चार्ट वहाँ खड़ा रहा है। तो कितने लोग बायर्स को बुलाता है, और उसके बाद में एक ही कैंडल में ये कम पॉइंट नहीं है, बहुत पॉइंट है। फिर मार्केट यहाँ तीन चार कैंडल खड़ा रहा, फिर मार्केट गिरा, फिर ऊपर, फिर नीचे। तो यहाँ पे मैक्सिमम रिटेलर्स की ट्रेडें होती रहती हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, और मैक्सिमम नुकसान देता है। तो मैं कहता हूँ परफेक्ट अगर आपको ट्रेडर्स ढूंढना, जैसे मान लो ये एक ब्रेकआउट लेवल, ये स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आया, इधर से प्रोटेक्शन आ गया, तो ये पर्दे के पीछे के प्रोटेक्शन को लिया और मार्केट उठ गया, बहुत कीमत है। ये देखो अब इसके बाद में ये एरिया के बाद में ये पर्दे का पॉइंट में ना, और यहाँ पे देखो इसके नीचे स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग आई और मार्केट ने पूरा पलट दिया। बहुत इंपॉर्टेंट ये चीजें जो बता रहा हूँ ना, नोट कर लो, ये कोई ऐसा एक टॉपिक बाय टॉपिक चीजें नहीं है।
जब भी पर्दे के पीछे का पॉइंट आता है, आपको देखो उस दिन भी ये चार्ट मैंने शेयर किया था और मैंने ये लाइन एग्जैक्टली पचास चार सौ छत्तीस वाली लाइन लगी हुई थी, ये चार्ट बना नहीं था, मैंने कहा था यहाँ से मार्केट, और आपको वीडियो भी भेजा था, और वहीं से मार्केट पूरा पलटा है। और आप अगर इन चीजों को देखोगे तो बहुत इंपॉर्टेंस रहती है पर्दे के पीछे की। मार्केट ने, मार्केट में कभी भी मार्केट गिरे ना और कोई ब्रेकआउट करके पहला स्विंग ऐसे बनाता है, उस स्विंग की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। जैसे मार्केट ने ये वाला ब्रेकआउट किया है, पहला स्विंग इसने ये बनाया और फिर गिरावट दी, इस स्विंग की क्या इंपॉर्टेंस होगी, ये जब भी पर्दे के पीछे बन के आएगा, और देखना यहाँ पे देख लो, ये कम से कम छह सौ पाँच छह सौ पॉइंट होंगे, यहाँ देख लो, यहाँ से आपको कितना, तो ये पॉइंट अब यहाँ पे हम मार्केट की ओपनिंग में सीधा ऊपर गैप अप खुला, गिरावट को संभाल लिया। यहाँ मार्केट ने एक ब्रेकआउट लेवल दिखाया, स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट के लेवल पे प्रोटेक्शन में संभाल लिया। ये लेवल फिर मजबूत बन गया क्योंकि पर्दे के पीछे का लेवल है। और ये देखो, ये इस लेवल पे इसने इस एरिया की ब्रेकआउट स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दिखाई और मार्केट ऊपर की। तो ये छोटे छोटे पॉइंट, ये नहीं कोई रटने वाली कोई स्ट्रेटजी है, ये ये स्ट्रेटजी नहीं है, ये कॉन्सेप्ट्स है। आप स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी रटना छोड़ दो, ये कॉन्सेप्ट्स है, आप इनको समझ के काम कर पाओगे। ये नहीं कि ऐसा होगा ऐसा करेंगे ऐसा, ये आप समझो कि ऐसा क्यों करेंगे। हर जगह चीज देखो, रेसिस्टेंस का मतलब ये नहीं होता कि मार्केट आया तो मार्केट का एक लेवल है, ब्रेक कर गया तो ऊपर जाएगा, ब्रेक नहीं कर गया तो नीचे चल रहा है। मार्केट के वैसे भी दो ही डायरेक्शन है, और उन डायरेक्शनों में आप ये उलझे रहो कि मैं ऊपर लूं नीचे लूं ऊपर लूं, तो इतना इससे अलग तो कोई उलझन है ही नहीं, ऊपर या नीचे की तो उलझन है। और एक रेसिस्टेंस भी ये कहते हैं कि ऊपर और नीचे का निश्चित नहीं कर पा रहा, आप कैसे निश्चित करोगे ऊपर नीचे का? <clears throat> यहाँ तो मैंने बता दिया कि क्लाइमेक्स कैंडल क्लोजिंग आई तो मार्केट के पलटने की, अब पलटने की ये नहीं, अब मान लो ये पंद्रह मिनट की कैंडल है और यहाँ पे जब ये ब्रेक कर रहा है ना, कम से कम पंद्रह मिनट में छह सात मिनट बाकी होंगे, आप वो छह सात मिनट तक ऊपर देखो, और जब एग्जैक्टली वो क्लोजिंग आती है ना, जिसको बोलते हैं हम टाइम स्विच, उस जगह अपने एक मिनट में एक्टिव हो जाओ फॉर डाउन साइड, आप देखो आप पैसा कमा जाओगे। यहाँ पे भी आपने क्लोजिंग देखी होती है तो ये क्लोजिंग आई है, ठीक है, इस क्लोजिंग के बाद में मार्केट नीचे नहीं गया और ये ऊपर की साइड। यहाँ पे देखोगे ये पर्दे के पीछे के साथ में ये क्लोजिंग आई, और क्लोजिंग जहाँ आई, मैं नहीं कह रहा यहाँ पे चार मिनट में आ गया होगा, एंड जहाँ आया time switch, just time switch की बात कर रहा हूँ, जैसे यहाँ टाइम स्विच, टाइम स्विच के बाद में आपको नुकसान नहीं मिलेगा। लेकिन अगर यहाँ टाइम स्विच होने से पहले आपने चार ट्रिगर पहले ही बना लिए कि सर ने कहा था ब्रेकआउट, अब ये तो पंद्रह मिनट की कैंडल है, हो सकता है इसके ऊपर एक मिनट के कितने ब्रेकआउट आए हुए हैं। अभी देखो जो ये कैंडल है, आप इसको देखो, समझो इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें रहती हैं। टाइम स्विच जो थ्योरी है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है अपनी तीन बजे की कैंडल बारह तारीख की, ठीक है। अब इसको मैं एक मिनट पे ले जा रहा हूँ, एक मिनट पे लेके गए। हाँ, ये एक मिनट का टाइम है। अब आपको क्या लगेगा, आप देखते जाना। मैं टाइम स्विच लगा रहा हूँ। टाइम स्विच कितने पे आता है? हम्म, हम्म, पंद्रह पाँच, पंद्रह दस, पंद्रह पंद्रह पे आता है। और ये पंद्रह देखो, जस्ट डिटो टाइम स्विच। ये मैं आपके यहाँ एक लाइन खींच देता हूँ, यही जगह से मार्केट गिरा है ना। अब आपको लगेगा ये जगह से डिट्टो मार्केट, अब आपको लग रहा है ये कैंडल है, नहीं नहीं, ये कैंडल होती तो इतना बड़ा रिजेक्शन नहीं आ जाता पंद्रह मिनट की कैंडल में। देखो ये मैं आपको वापस पंद्रह मिनट पे कर रहा हूँ, यहाँ पे रिजेक्शन नहीं आ जाता, कोई रिजेक्शन नहीं है ना, डिट्टो पॉइंट पे क्लोज, डिट्टो पॉइंट पे अगली कैंडल स्टार्ट, मतलब वहीं की वहीं स्टार्ट है। अब वापिस हम एक मिनट पे चले जाते हैं। ये देखो चीजें बहुत छोटी छोटी हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। अब आप ये सोचो, आपने यहाँ पे ब्रेकआउट तो इस जगह हो गया, ये लगा हुआ है, यहाँ पे एग्जैक्टली आप ट्रिगर नीचे के लिए देख पा रहे हो। क्या यहाँ पे क्रॉस नहीं किया? क्या यहाँ पे क्रॉस नहीं किया? क्या यहाँ पे क्रॉस नहीं किया? हम्म, तो यहीं का क्रॉस क्यों चला? तो अब आप ये देखोगे कि एक मिनट के अंदर आपके पास यहाँ पे तीन ट्रिगर हो सकते हैं और उन ट्रिगर्स में ऑप्शन कितना खिलवाड़ कर सकता है। आपने अगर यहाँ ट्रेड लिया तो आपका ये लॉस, आपने यहाँ ट्रेड लिया फिर लॉस, क्योंकि हम तो एक कैंडल का ही एसएल रखते हैं। अब ये आप ऐसा महानता दिखाने लग जाओ कि मैं इतना बड़ा एसएल रख के सक्सेस, तो आपका रिस्क देखो, हम एक चीज बताते हैं, रिस्क और रिवार्ड के अंदर रिस्क को जितना कम करोगे उतना बड़ा कमा पाओगे, नहीं तो आप इस मार्केट में आप one by one, one by two, one by three ये नहीं, इसमें नहीं जीतोगे। वन बाई वन में कौन जीता है, वन बाई टू थ्री में कौन जीतेगा? आपको बढ़िया कमाना है ना, एक रुपए के अगर अब आप मान लो सौ रुपए, सौ पॉइंट का मार्केट है, कोई बीच में ले रहा है और सोच रहा है कि इतना ऐसा लो इतना, तो वो पचास पॉइंट ही ले पाएगा। यहाँ पे आप दस पॉइंट पे लो, आप यहाँ पे दो गुना पैसा कर रहे हो ना, तो यहाँ पे आप नौ गुना कर रहे हो। और आप एक पॉइंट पे लोगे तो सौ गुना करोगे, और एक पॉइंट पे एक्स्ट्रा बढ़ा दिया ना तो आप पचास गुना करोगे, यानी कि आपने फिफ्टी परसेंट पैसा जो ज्यादा कमा सकते हो ओनली एक पॉइंट कम करने पे भी। तो जितना रिस्क कम किया जाएगा रिवार्ड ऑटोमेटिकली बड़ा हो जाएगा। यहाँ रिवार्ड वन बाई वन से बात करी मैंने फिफ्टी परसेंट में, और यहाँ वन बाई हंड्रेड तक ले गए, एक रुपए का सौ गुना। ये रिस्क को कम करने से होता है। इसलिए ये मत देखो कि मेरे तीन ट्रिगर चार ट्रिगर, आप एक ही कैंडल का ऐसा लेना है, ठीक है, लेकिन आपको ट्रिगर पहचानना और होगा कि मैं ये ट्रिगर क्यों ना लूं, ये ट्रिगर क्यों लूं, ये ट्रिगर। हमारी ट्रिगर की अलग से थ्योरियां सिखाई जाती हैं। ऐसा नहीं कई बार एग्जैक्टली ये प्लेस नहीं लेके आगे का भी लेना होता तो ट्रिगर्स की थ्योरियां सिखाई जाती है। एनालाइज एक अलग पार्ट है, आपने किसी रेसिस्टेंस को एनालाइज कर लिया कि यहाँ से मार्केट पलटेगा, पंद्रह मिनट की कोई कैंडल वहाँ पे आ गई, आप ट्रेड करना स्टार्ट करते हो, पंद्रह मिनट की तीन कैंडल वहाँ ठहर गई, मतलब एक ये तीन ये, तो लगभग यहाँ से आप पलटे मार्केट। अब इस तीन मिनट के तीन कैंडल के अंदर पैंतालीस मिनट का स्ट्रक्चर बन जाएगा। ये तो पंद्रह बीस कैंडल का स्ट्रक्चर है, इससे भी डबल स्ट्रक्चर। आपको कई ट्रिगर दिखाई देंगे और आपका लेवल सही होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन आप गलत हो जाओगे क्योंकि एग्जीक्यूशन सही नहीं है, एनालाइज सही है। बात समझ पा रहे हो? एनालाइज सही है, एनालाइज में कोई दिक्कत नहीं है, एग्जीक्यूशन गलत हो रहा है तो वो चीज। और ऐसा बहुत बार होता है, आप एक घंटे के लेवल पे चले जाओ, पाँच मिनट के लेवल पे चले जाओ, मान लो कि यही वाला लेवल कोई लेके बैठा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर उठेगा इस लेवल से, ठीक है। मार्केट इस ले, इस कैंडल पे देखो पंद्रह मिनट का चार्ट है अभी है, कम से कम पाँच छह कैंडल ठहर गए, लगभग डेढ़ घंटा से ज्यादा, और किसी ने बाइंग करी, उसको बड़ा नुकसान भी देके गया अगली कैंडल में। उसके बाद में उसकी बाइंग की हिम्मत नहीं रही और यहाँ से बाइंग चल गई। तो ट्रिगर्स सिर्फ एनालाइज नहीं, एग्जीक्यूशंस का जो पार्ट होता है ना, एग्जीक्यूशंस के अंदर ट्रिगर हम क्या करते हैं, हम एक टीए बनाते हैं, ऐसा पीला पीला कलर कलर का टीए, इसके अंदर ट्रेड आएगी ऊपर के लिए, ये हमें पता उसी पीले एरिया में से ही आएगी। हो सकता है कि उसका बॉटम को टच कर जाए, हाई को टच कर जाए, यहीं से बन जाए ट्रेड, यहाँ से बन जाए ट्रेड, यहाँ से एक एरिया, तो हम उसको बोलते हैं टीए। अब उसके अंदर एग्जीक्यूशन एनालाइज होते हैं, एग्जैक्टली वहाँ तीन ट्रिगर बने, चार ट्रिगर बने, कई बार आठ आठ ट्रिगर, दस दस ट्रिगर एक ही प्लेस पे बन जाते हैं। ये वाला लेना, ये वाला नहीं लेना, ये वाला। ये रामायण सबसे डेप्थ वाली और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा पजल और सबसे ज्यादा नुकसान खाने वाली है एक रिटेलर का। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा क्योंकि कंटेंट हम हर वीक शेयर करते रहते हैं। आप चैनल से जुड़े हो तो वीडियो बताएं ज़रूर कैसा वीडियो बन रहे हैं और कैसे कंटेंट आपको और चाहिए, तो वैसे हम बनाते रहेंगे। तो जैसा भी वीडियो लगे आप ज़रूर कमेंट करके बताएं ये आज का वीडियो कैसा रहा और आगे क्या, क्या कंटेंट चाहिए, ठीक है। बाकी आ, मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीक अगर आपका इस पे कोई क्वेश्चन है ना तो जो रह गया हो किसी का, क्योंकि मैं दो या तीन वीडियो इस पे लेवल्स पे बना चुका हूँ, पर्दे के पीछे के प्राइस वाले भी मैंने बनाए हैं, अगर फिर से चाहिए तो इंश्योरेंस पे भी मैंने बहुत सारा पार्ट बना दिया, ब्रेकआउट्स पे भी मैंने बनाया है, किसी भी पार्ट पे, ट्रेंड लाइन पे या किसी भी आपको वीडियो चाहिए तो आप वीडियो के लिए बताएं जरूर, ठीक है। वीडियो कैसा लगे कमेंट जरूर करें। Thank you friends.